हेलो गाइज, वेलकम तो माई यूट्यूब चानल गार्डन गाइड प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माई चानल पुछ दबल इकन तो गेट नॉटिफिकेशन दोस्तो आप सभी को मेरा प्यार भाया आदर आज आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल कार्डन गाइड पर स्वागत है हम बात करेंगी चंपा के पौधे की जिसे फिलमेरिया भी कहते हैं जो लौास का राश्ट्रिय फूल है इसके पत्ते गहरे वे चिकने होते हैं जो देखने में बहुत संदर लगते हैं इसके पत्ते तोड़ने से एक सफेद रंग का पधाग निकलता है जो जहरीला होता है इसलिए इसे जानूर वगरा नहीं खाते इसके फूलों के लिए एक स्पाइक निकलती है जिस पर फूल आते हैं जो बहुत संदर वे कई रंगे होते हैं जैसे लाल, सफेद, रतीली, शेड़ वाले फूल मेरा ये पौधा लाल फूल का है इसकी गर्मियों में इसकी ग्रोध बहुत अच्छी होती है जबकि सद्यों में इसकी ग्रोध कम हो जाती है इस पौधे को धूब बहुत अच्छी लगती है और इसे 6-7 घंटे की धूब चाहिए अगर पानी की बात करें तो इसे कम पानी की आवर्शक्ता होती है क्योंकि देखिए इसकी छोटे से पौधे का तना भी कितना मोटा है इसमें पानी काफी मात्रा में होता है इसलिए अगर इसमें पानी अधिक दे दिया जाए तो तना भी जड़ गल सकते हैं इसलिए इसकी स्वाइल भी अच्छी तरह तयार करनी चाहिए जैसे गार्डन स्वाइल, वर्मी कमपोस्ट और सेंड अच्छे से मिलाकर तयार करें ये एक मैडिसनल प्लांट है इसके पत्ते, च्छाल और जड़ सभी का उपयोग होता है इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूले फिर मिलते हैं, शुक्रिया